आए जोरदार तालियों के साथ इन एतिहासिक घटनाओं का स्वागत करें भारत के माननिय प्रधानमंत्री श्री नरिन्द्र भाई मोधी के सुरक्षित भारत के संकल्प को सिद्ध करने की दिशा में हमेशा आंतरिक सुरक्षा और आतंकवाद विरुद्प्रवृत्ति को नाबूत करने के लिए सदा चिंता वचिंतन करते भारत के माननिय ग्रह मंत्री श्री अमिद्भाई शाह गुजरात से लोगसभा के सांसद आप GCA के पूर्व प्रमुक रह चुके हैं और आप ही के कारेकाल में इस विशाल स्टेडियम के निर्मान का प्रारंभ हुआ था ऐसे देश की सुरक्षा के लिए अनेक एतिहासिक निर्णे लेने वाले भारत के माननिय ग्रह मंत्री श्री अमिद्भाई को आमंत्रित करते हैं आपके संबोधन के लिए आज सर्दार पटेल स्पोर्ट एंकलेव के भूमी पुजन और नरेंद्र मोधी स्टेडियम मोटे रा के उद्घाटन प्रसंग पर आज हम सब के बहुत आग्रह पून निवेदन को संबान करते हुए उपस्तित महामहिम राष्ट्रपती स्रीमान रामनात कोविजी भारत की प्रथम महिला स्रीमती सविता कोविजी गुजरात राज्य के आजणिय राजपाल महुदय आचारिय देवर्वत जी भारत सरकार के खेलकुद मंत्री मेरे साथी स्रीमान किरन रिज्जु जी गुजरात सरकार के उर्जावान उपमुख्य मंत्री स्रीमान नितिन भाई पटेल जी संसत सदस्य और जिनों ने पूरे स्टेडियम की कंस्ट्रक्शन में बहुत योगदान दिया है ऐसे भाई परिमल नत्वानी जी गुजरात सरकार के मुख्य सचीव स्री अनिल मुकिम जी एस्ट्रक्शन क्रिकेट काउंसिल के अध्यक्स बिसी सी आई के सचीव स्रीमान जय जी स्री धन्नुराज नत्वानी जी और आज देश भर से आये हुए राज्य के सभी खेल कुछ जगत के नामांकित व्यक्तिगन और उपस्तित भाहियों और बेहनों आप सभी को मैं प्रणाम करकर मेरी बात की सुरुवात करना चाहता हूं मित्रो आज भारत के खेल जगत के इतियास का स्वनेम दीन है आज के दिन भारत के राष्ट्रपती महोदय के करकमलों से भारत के लोपुरुष भारत रत्न और गुजरात के सुपुत्र सरदार वलबबाई पटेल के नाम के साथ जोड़ कर एक बड़े स्पॉट एंकलेव का भूमित पुजन करने की सुरुवात आज राष्ट्रपती महोदय के हाद से हुई इस स्पॉर्ट्स कॉंप्लेक्स जो बनेगा जिसका विशाल स्टेडियम भी एक हिस्सा होगा इस स्पॉर्ट्स कॉंप्लेक्स में विश्वस्तरिये सभी खेलों की व्यवस्ता यहाँ पर होगी और देश और दुनिया के सभी खेलों के सभी खिलाडियों को ट्रेनिंग की भी व्यवस्ता पर यहाँ पर होगी उनके कोचीस को रहने के भी व्यवस्ता होगी और एक साथ तीन हजार बच्चे यहाँ पर अलग अलग खेलों का ट्रेनिंग ले सके इस प्रकार की व्यवस्ता का आज निर्मान और उसकी सुरुवात इसका भूमी पुजन महामहिम राष्ट्रपती महोदय के हाथ से हो रहा है इसका मुझे बहुत बहुत आनन और घौरव दोनों है क्योंकि मैं यहाँ से संसद भी हूँ राष्ट्रमती महोदय आज आज आप मेरी कॉंसिटेंसी में पदा रहे हैं इसलिए सांसदे नाते भी मैं आपका विसेश स्वागत करना चाहता हूँ मित्रो कोई जी जिस दिन भारत के राष्ट्रपती बने इस दिन भारत के करोडो सामान्य जनों के मन में एक स्रद्दा जागरूत हो गई कि हमारा लोकतंत्रा नीचे तक परकोलेट हो चुका है एक सामान्य घर से जन्मा हुआ संगर्स करा हुआ व्यक्ति एक देहात के अंदर पला बढ़ा व्यक्ति अपनी सिक्सा के दम पर अपने कर्तूतों के दम पर अपनी निष्टा के दम पर और अपनी मेहनत के दम पर भा हमारे लोक तंद्र का ग्वरव कि जब मैं फांडी में था कोविट जी का काम करते थे हमने साथ में बहुत काम किया है कि इतनी सरलता इतनी लगन इतनी महनत सायत ही किसी व्यक्ती में एक सथ मिलती है और अपने आप आगे न करते हुए चुप चाप अपने दिया हुआ काम करना और गव्रव के साथ करना और काम को भी गव्रव दिएगा एक इसी दक्स व्यक्तित में ही इतने सारे गुन समाहित होते हैं राष्ट्रपती बनने के बाद राष्ट्रिके भवन को उन्हें आम जन के लिए खुला कर दिया और राष्ट्रपती भवन के अंदर कई ऐसी एक्टिविटियां की कई ऐसी गतिविद्यां की जिसके माध्यम से राष्ट्रपती भवन लोगों को आज अपना लगने लगा है और मैं मानता हूं इससे हमारे लोक तंत्र का गवरव बढ़ा है और बात की शुरुवाद करना चाहता हूं मित्रो ए टोटल स्पॉर्ट्स कॉंपलेक्स जो बनेगा सर्दार पतेल स्पॉर्ट्स अंकुल वो 233 एकर भूमी में बनेगा इस देश का सबसे बड़ा स्पॉर्ट्स कॉंपलेक्स बनेगा इसके साथ नारणपुरा में एक 18 स्पॉर्ट्स कॉंपलेक्स बनेगा तो इन स्पॉर्ट्स अंकलेव सर्दार पतेल स्पॉर्ट्स अंकलेव नरेंद्र मोधी स्टेडियम और नारणपुरा में बनने वारा स्पॉर्ट्स कॉंपलेक्स यह तीनों मिलाकर किसी भी आंतराष्ट्रियस परधा में खेलने वाले मैं आग बताना चाहता हूँ एम्दाबाद और देश के लोगों को के तीनों चीजे मिलाकर सरदार पटेर स्पोर्स अंकलेव जिसका हिस्सा नरेंद्र मोदी स्टेडियम और नार्णपुरा में बनने वाला एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स ये तीनों लोगों चीजों को इस याड करना हो चाहे ओलंपिक करना हो अम्दाबाद छे महिने के अंदर तैयार होकर खड़ा हो जाए इस प्रकार का स्पोर्ट्स इंफ्रस्ट्रक्चर आज यहां पर बनने की सुरुवात हुई है पर स्पोर्ट्स इंफ्रस्ट्रक्चर के बनने के साथ ही अम्दाबाद भारत में स्पॉर्ट सिटी के नाम से जाना जाएगा जो हमारे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी गुजरात के मुख्य मंत्री थे तब देखा हुआ उनका सपना था मित्रो आज मैं जब यहां पर इस कारेक्रम में बोल रहा हूँ तब मुझे मोदी जी का इस सभी जो सुविदाय खड़ी हो रही है इसके लिए उनकी जो दूर्दसिता थी उनका जो विजन था उसका जिक्रगर में नहीं करूँगा तो मेरी बात दुरी रहे जाएगी मोदी जी जब गुझरात के मुख्य मंतरी बने कई बार उन्होंने गुझरात के मंतरी मंदल में कहा कि गुझरातियों को दो चीजों में आगे बढ़ना चाहिए सब चीज में हम आगे हैं दो चीजों को नहीं छोड़नी चाहिए इक स्पोर्ट और दूसरा सेना में भरती, सेना में भरती का कोटा भी हमारा खाली रह जाता था और स्पोर्ट की दुनिया में भी गुजराती कहीं दूर दूर तक दूर्बिन लेकर भी ढूंडो दिखाई नहीं पड़ते थे वहीं से नरेंद्र भाई ने गुजरात में दोनों की चीजों की सुरूआ थी और आज मुझे कहते हुए घरर है कि जो हमारा गुजरात का कोटा है सेना की भरती का वो आज खाली नहीं जाता है गुजराती विवा आज सेना में भरती होना सुरू और जहां तक खेल कुद का खेलो गुजरात की शुरुवात करी बड़ी-बड़ी स्पोर्ट सुविधाओं के अंदर उन्होंने अपना योगदान दिया उसको विज्यूलाइज किया उसको जमीन पर उतारा उसको मुर्त रूप दिया गुजरात क्रिकेट एसोसेशन के अत्यन्त व्यस्त होने के करने का काम करें इस विजन के साथ इन्होंने इसकी दूर दर्सित के साथ उसी वक्त प्लानिंग की थी और मित्रों जब स्ट्रेडियम बनाने की बात आई तब उन्होंने हम सब के सामने कहता चोटा मत सोचिए गुजरात में जो भी होगा विश्व का सबसे बड़ा होगा और विश्व में सबसे बड़ा होकर रहेगा और जब इस स्टेडियम बना और जब कैपेसिटी तरास की गई एक लाग बतीस हजार एक लाग बतीस हजार दर्सक साथ में बैट कर क्रिकेट की मैच का लूपत उठा पाए इस प्रकार का स्टेडियम स्री नरेंद्र मोधी के आँ राष्ट्रपती महदय ने अपने करमलो से उध़ाटी किया है जो न केवल दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है दुनिया का सबसे बड़ा स्पॉर्ट स्टेडियम है जिसका नाम आज हमने हमारे देश के प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी जी के नाम से रखा है यह जो सुभिधाय जो होने जा रही है इसके पहले मैं थोड़ा क्रिकेट स्टेडियम के बारे में भी आपको बताना चाहता हूं मित्रों 32 ओलम्पिक साइज के फुटबॉल जेतना यह मैदान है 2,48,714 वर्ग मीटर का इसका क्षेत्रफल है 1,14,126 गन मीटर कॉंक्रिट और 13,306 मेटरिक टन लोहा इसके स्रुद्रणी करिंग के लिए उपियोग में किया गया है मित्रों इसको सभी दुष्टी से संपूर्ण स्टेडियम बनाने का GCA की टीम ने प्रयास किया है और मैं आज उनको कहना भी चाता हूँ कि आपका प्रयास सफल प्रयास है विश्व में किसी भी क्रिकेट स्टेडियम में एक साथ ग्यारा पीच नहीं है एक साथ चार ड्रॉइंग रूम नहीं है एक साथ चारो ड्रॉइंग रूम के सटू वे चारो जिमनेशियम नहीं है एक दिन में दो मैच भी करने है तो इस्टेडियम कर सकता है और इसके साथ पूरी अत्यादूनिक सब स्वय जल निकासी प्रनाली भी बनाई है बारिस आती है तो कितनी भी बारिस हो आदे घंटे में मैच डिश्टब करे बगर आगे का खेल बारिक सुरूटे ही हम सुरू कर सकते हैं इस प्रकार का करा है दपिल ओफ प्ले एलिरी लाइट से लगाए हैं जिसके कारण खिलाडी की परचाई पीच पर नहीं पड़ेगी खिलाडी की परचाई ग्राउन पर नहीं पड़ेगी और क्रिकेट के खिलाडी अपना क्रिकेट बहुत अच्छे तरीके से खेल पाएंगे और जिसमें 40 से 50 प्रतिसत बिजली की बचत भी होने वाली है मित्रो जीस प्रकार का हाई-टेक मीडिया रूम बनाया है मुझे कहने में कोई जिजक नहीं है ये दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे हाई-टेक मीडिया रूम है जो यहाँ खेलने वाले हर खेल को दुनिया तक पहुचाने का काम करेगा खेल चाहे नरेंद्र मोधी स्टेडियम में खिला चाहे, खेल चाहे सरदार पटेल स्पोर्ट्स एंकलेव के अंदर खिला चाहे, वो खेल को प्रसारित करने की व्यवस्ता ये नरेंद्र मोधी क्रिकेट स्टेडियम के मिडिया रूम में है, और हाइटेक मिडिया बॉक्स जो जूडने वाला है मेट्रो भी यहां तक पहुचने वाली है और जब रिवर फ्रंट का एक्स्टेंशन समाप्त हो जाएगा एक सुन्दर मान नर्मदा और साबरमती के नीर हमेशा यहां सांती और सितलता प्रदान करते रहेंगे इस प्रकार का एक कुद्रती नजरा ने का काम समाप्त हो जाएगा और मित्रो में इसके साथ में यह भी कहना चाहता हूं कि स्पोर्ट कॉंप्लेक्स के अंदर हि नरेंद्र मोर्दी स्टीडियम के अंदर ही अलग-अलग प्रकार के कई खेल को खेलने की विविश्टाई की है कि खिलाडियों को रहने की विविविवस्त और अमदाबाद ग्रामिन जिला के 600 स्कुलों को हम इसके साथ जोडने वाले हैं जिनके पास अपने प्लेग्राउंड नहीं है इनके पास अपने प्लेग्राउंड नहीं है बच्चों को खेलने की सुविदाय नहीं अगर बच्चा खेलेगा नहीं तो हारेगा कैसे हैं वो हा उन्हें 600 स्कुलों को 600 से ज्यादा स्कुलों को लगबग 600 स्कुलों को इस नरेंद्र मोदी स्टेडियम के साथ जोडने वाले हैं 34 बसे उनको लाने ले जाने का काम करेगी इनके सारे पीटी के पीरिड एक साथ करकर सब्ता में एक दिन बच्चा यहां आएगा पूरा दिन खिलेगा खाना भी यहां खाएगा और साम को सुरक्सित अपने घर पर पहुंचाएगा एक कंप्लीट तीन जिलो की स्पोर्ट की सुविदा यहां पर खड़ी हो इस प्रकार के विजन के साथ मोधी जी ने इसका स्केच बनाया था मुझे आनंद है कि इनके बाद मैं अध्यक्स बना इनके बाद यह जिसी एक की टीम यहां पर बैठी है जय और धन्राज बैठें इन सब ने इखटा होकर आज मोधी जी के विचार को जमीन पर उतारने का काम किया है और नरेंद्र मोधी स्टेडियम देश की सेवा करने के के लिए यहां पर है स्टेडियम इत्यासिक स्टेडियम है कई सारे रेकोर्ड यहां पर बन रहे हैं आज भी बने हैं आज भी एक मैच यहां सुरू होने जा रहा है पिंक बॉल का मैच पहली बार स्टेडियम पर खिला जाएगा और मुझे कहते हुए बड़ा आनंद है यहाँ पर ही आफरीका के सामने मैच खलते हुए 6 विकेट जटकाए थे और भारत को विजह दिलाने का काम किया था इसी ग्राउन पर 10 साल के बाद कपिल देव ने रिचर्ड हेडली का 431 विकेट लेने का वर्ल रेकोर्ड को तोड़ कर भारत को वर्ल रेकोर्ड की तालिका में डालने का काम कपिल देव ने इसी भूमी पर किया था और इसी भूमी पर सुनिल गवासकर ने पाकिस्तान के खिलाब खेलते हुए अपने 10,000 रन समाप करे थे इसी भूमी पर मास्टर ब्लाटर सचिन तैंडूल करने 2011 के वर्ल कप में एक दीव मैच में 18,000 रन पूरा करने का काम किया था इसी भूमी पर सचिल तेंडूल करने अपनी केरियर के 20 साल भी पूरे किये थे मित्रो चेतेश और पुजारा भी यहाँ पर डबल सेंचुरी लगा रहे हैं आज भी खेल रहे हैं मैं तो आशा करता हूँ कि आज उसको वो रिपीट करें और भारत को विजय दिलाएं मित्रो मैंने आप सभी को नरेंद्र मोधी स्टेडियम की बात करी है मगर नरेंद्र मोधी स्टेडियम स्वयम जिसका एक अंग है ऐसा सरदार वलब्बाई पटेल स्पोर्ट एंकलेव का भी आज महा महिम ने भूमी पूजन किया है मित्रोय सरदार पटेल, स्पोर्ट्स, एंक्लेव, एक बहुत महतोकांगसी प्रोजेक्ट, आज हमारे देश को जरूर रहा थे कि आंतराश्ट्रिय स्परदाओं के अंदर हमारे बच्चे दिखाई पड़े, जब आंतराश्ट्रिय खेल स्परदाओं की तालिका बने, हमारे बच्चों के नाम पर कई सारे मैडल्स हो, मगर वो ऐसे ही नहीं होता है, उनको खेलने के लिए इंट्रास्ट्रक्चर बनाने अपड़ेगा, इंटरनेशनल स्तरकी कोचिंग की व्योस्ता करनी पड़ेगी, इंटरनेशनल कोच उपलब्द करनाने पड़ेगे, और यही जब बाई पटेल स्पोर्ट एंकलेव को बना कर, मित्रो मोदी जी की सरदार पटेल के लिए जो स्रद्दा है, वो अखाद ही, सरदार पटेल का जो योगदान देश को आजादी के बाद एक करने में रहा, सायद सरदार नहों होते तो हम विखर जाते ही, कहीं नहीं होते है सरदार का ये द्रट निश्चा ही सभावी था, कि जिन्नोंने छे सो से ज्यादा राजो रजवाडों को रियासतों को एक करने का काम किया, मगर उनके साथ इतियास में बहुत अन्याई किया गया जब-जब कॉंग्रेस का सासन रहा, सरदार पटेल को भूलाने का प्रयास कर दिया, उस नरेंद्र मोदी जी ने ऐसी व्यवस्ता की, कोई कितनी वेश बर्सों सासन करे, सरदार को कभी भूला न सापाए, युगो-युगो तक सरदार का नाम अमर हो जाने उन्होंने केवडिया में दुन्या का सबसे बड़ा स्टेच्यू गुजरात के सुपुत्र और देश के लोग पुरू सरदार पटेल के नाम पर बना कर, आज ताजमहल से ज्यादा लोग सरदार पटेल के वो स्टेच्यू को देखने आते हैं, स्टेच्यू अपिनिटी को यह जवाब है उन लोगों को, जो अपने परिवार के साथ सिम्के हैं, और आज मोदी जी के ही गाइडन्स से, मोदी जी की ही प्रेना से, यहां सरदार पटेल स्पॉर्ट्स एंकलेव बना है, जो आने वाले कई सालों तक देश भर के बच्चों को दुनिया के स्खेल्स पर स्ठी़ीज़ी एगा और गांदीनेगर का क्रिकेट शेडिएम भी रहेगा, यह सब मिला कर बच्चे कोई इसा नहीं होगा जो ओल पीक के अंदर खेला जाता होगा और इसको खेलने की सुवीधा ने हो, उलंबिक के अंदर खेलने जाने वाले सारे खेल एक ही जगे पे खेलने की व्यवस्ता आज नरेंद्र मोदी जी की प्रेणा से राष्ट्रपती महोदय के करकमलों से इसका भूमी पूजन होने जा रहा है और मित्रो इसके साथ तीन हजार खेलाडियों के रहने की अलग से व्यवस्ता है तीन हजार बच्चे यहां रहकर अपने आपको अपने कोच के मार्गदसन में अपने आपको आगे बढ़ा सकते हैं डाइसो से जादा अंतराश्टियस तरके कोचीज की रहने की व्यवस्ता है देर सारे बच्चे यहां पर बेठें मैं इनको कहना चाहता हूँ कि आपको जो स्ट्रगल करनी पड़ी है वो स्ट्रगल अगली पिडी को न करनी पड़े इसलिए पूरी सुईदा देश के इस प्रकार की व्यवस्ता भारत में नहीं है इसलिए मैंने कहा कि मोदी जी ने हैरिटेस टीजरी तो बनाया था एमदाबाद को आज एमदाबाद भारत का स्पोर्ट सीटी भी बनने के लिए तैयार खड़ा है और एमदाबाद भारत का स्पोर्ट सीटी माना जाएगा खे ये स्पोर्ट संकुल बनेगा और लगभग 93 लाग वर्गफिट सिर्फ नहिनी और है स्टेडियम को छोड़ कर 93 लाग वर्गफिट का स्पोर्ट संकुल होगा लगभग 46 करोड रुपय की लागत आएगी 32 करोड रुपय का सरकारी निवेश होगा 1400 करोड रुपया पब्लिक पार्टनर पब्लिक पीपीप मॉडल पर इसको ले जाएंगे और भारत गुजरास सरकार ने नितिन जी यहां बैठे मैं उनका और गुजयवे का धनिवाद करना चाहता हूं कि बहुत बड़ी भूमी भी यहां पर देने का काम गुजरास सरकार ने कि एक अदिक नर्सक खेल के लिए 12,000 लोगों की सुभी दावला इंडोर स्टेडियम बनेगा एक और इंडोर स्टेडियम बनेगा जिसके अंदर 15,000 लोग बैठ पाएंगे और 15,000 लोगों की बैठने की समता वाला एक होकी स्टेडियम भी बनेगा जैसे आज यहां रमोधी क्रिकेट स्टेडियम का नामकरण हुआ है महामहिम के नाम से ही होकी के जादुगर ध्यानचनगी के नाम से वह होकी स्टेडियम का भी भूमी पूजन आज ही महामहिम के हाथों से पूरा हुआ है यह सारे तीनों सुविदाएं होकर कुल मिलाकर 20 स्टेडियम बनेंग और जो खिलाडियों ने देश को अंतराश्ट्रियस तरपर नामना दिलाई है। वो सभी के नाम पर ये हर एक स्टेडियम का नाम करण किया जाए है। ऐसे की खेल को बढ़ावा देने वालों को भी प्रेणा मिलेगी। खेल के कोचीज को भी पिलना मिलेगी और खेलने वालों को भी प्रेना मुलेगी एक तरब से यह बहुत कम्पलीट स्पोर्ट संकुल बनने जा रहा है यहाँ पर लगबग लगबग तीन हजार एपाटमेंट्स बनेंगे जिसमें बारा हजार पांसो बच्चे रह पाएंगे तीन हजार एपाटमेंट्स और बारा हजार पांसो बच्चे एक साथ यहाँ पर कोचिंग कर पाए इस प्रकार की व्यहस्ता की है कोच बहर बनेंगे लगबग 12,000 कार और 35,000 टू विलर्स के पार्किंग की वियस्ता पी यहां पर होनी है और मेट्रो भी आगे बढ़ेगी तब यहां तक पहुंच जाएगी एक प्रकार से एक सहर के अंदर सहर को जोडने का स्पोर्ट कोंपलेक्स के जोडने का सरदार पटेव स्पोर्ट एंकलेव से जोडने का एक बहुत अच्छा इंफ्रस्ट्रक्चर भी आगे बढ़ने जा रहा है नारणपुरा के अंदर लगभग लगभग 17 एकर से बड़ी जमीन के अंदर 77,000 चौरस मीटर के एरिया में 458 करोड के रुप्य की लागत से एक दूसरा स्पोर्ट कॉंपलेक्स भी बनने जा रहा है जिसका भी नाम करण होना बाकी है मेरे लिए आनन्द की बाद है रिज्जू जी या बेठे है अभी बजेट के बाद इन्होंने इसको एपरू किया है और मेरे लिए आनन्द की बाद है गांदी नगर स्टेडियम भी मेरी कॉंसिट्येंसी में है नरेंद्र मोदी स्टेडियम भी मेरी कॉंसिट्येंसी में है सरदार पतेल एंकलेव भी मेरी कॉंसीटियंसी में है और इनाणपूरा का सपॉर्ट इन्प्रास्ट्रक्चर गंदी नगर लोकसभाग्शेतर में होने वाला है इसका मुझे बहुत आनंद है ऐतलेटीक स्टेडियम बिल्डिंग वहाँ पर एक बनने वाला है जिसके अंदर अलग-अलग प्रकार के 33 खिलो को खिला जाएगा मल्टी स्पोर्स स्टेडियम भी वहाँ पर बनने वाला है ट्यानिस स्टेडियम बहुत बड़ा इंटरनेशनल स्टांडर का बनने वाला है एक्वेटिक स्टेडियम बिल्डिंग भी वहाँ पर एक बनने वाला है स्विंग पुल की भी सारी वियास्ता है वहाँ पर बनने वाली है और कुल मिलाकर वहाँ पर भी 6000 वहाँनों के पार्किंग की वियास्ता भी करी है ये सारी सुविधाओं को विजुलाइज करकर संकलित किया गया है जिससे रिपीटेशन भी न हो आंतराष्टिय स्तरकी भी बने और जब कोई आंतराष्टिय स्पर्धा के लिए एमडाबा, सहर को और भारत को बिडिंग करना है तब वो 50 किलोमीटर के दाएरे में जो आंतराष्टिय स्तरक्या मानांक मना गया है ये सारी सुविधाओं 50 किलोमीटर के दाएरे में भी होगी इसकी ट्रांस्पोर्टिशन की भी वियरस्ता होगी एक संपूर्ण दूर द्रस्ति के साथ अमडाबाद के अंदर इतने बड़े स्पोर्ट सुविधाओं का आज भूमीपुजन, लोकारपन सब होने जा रहा है मैं आज इतना जरूर कहना चाहता हूँ मैं मोदी जी के साथ 2003 से काम कर रहा हूँ में वहाँ पर प्रदान मंटरी बने में पार्टी का राष्टी अध्यक्स बना दूसरी बार वो प्रदान मंटरी मरें मैं उनकी मंटरी मंडल में उनका साथी एनाते काम करता हूँ मित्रों इन्हों ने हमेशा कहा है कि जब तक खेल में युवा आगे नहीं बढ़ सकता है देश के लिए युवा कुछ नहीं कर सकता है और इसलिए इन्हों ने खेलो इंडिया की सुरुवात की फिट इंडिया मुवमेंट को हाथ में लिया और खेलो इंडिया की सुरुवात को 2018 में जो हुई इतनी अच्छी सफलता मिली है जिसके कारण अब आप क्यों भी इस परदा हो कॉमन वेल्ट की हो इस्यार की हो अलम्पिक की हो तालिका के अंदर भारतियों के नाम दिखाई इसके लिए दुनिया बरके एक्सपर्ट को बारत सरकाने रखा और एक बजेट के अंदर मस मोटी बढ़ोतरी करकर स्पोर्ट की सुईदाओं को बढ़ाने का काम करा और तहसिल तक स्पोर्ट को नीचे तक तैलसी तक परकोलिट करने के लिए उन्होंने बहुत पेन लेके आगे बड़े हैं और मैंने इस बात को बहुत नजदीक से देखा है और देश में एक स्पोर्ट उन्यवर्सिटी भी मनिपुर में उन्होंने बनाई नौर्थी स्पोर्ट में सबसे आगे होता है वहाँ पर बनाई और आज एमदाबाद में पूरी स्पोर्ट की नहीं है कि आने वाले दिनों में एस्याड हो या ओलंपिक हो हमें हमारे लोगों खिलाडियों के नाम हर तालिका के अंदर सिल्वर गोल्ड लेते हुए नजर आए वो दिन भारत के लिए बहुत नदीक है आने वाले आट-दस साल में ही इस विदाओं से खड़े हुए खिल करेगा मित्रो मैं आज यहां से देश भर के युवा को अपिल करने भी आया कि मोदी जी जब से प्रदानमंत्री बने तब से उन्होंने देश का सन्मान दुनिया में बढ़ाया है और अब उन्होंने आत्मनिर्वर भारत का नारा दिया है आत्मनिर्भरता का मतलब अर्थतंत्र के अंदर आत्मनिर्भरता नहीं है हर खेत्र के अंदर आत्मनिर्भरता होनी चाहिए और खेलों के अंदर भी आत्मनिर्भरता होनी चाहिए और खेलों पर भी खेलों की दुनिया में भी भारत का नाम दुनिया में सर्वोच जगे पर लक्स रेकर हमारे युवाहोंने परिश्रम करना चाहिए जहां तक इंफरस्ट्रक्चर का सवाल है जहां तक वायू मंडल बनाने का सवाल है मैं आपको मोदी जी की और से गैरंटी देता हूं नरेंद्र मोदी सरकार एक इंचे मेहनत से पीछे नहीं हटे की चाहिए इंफरस्ट्रक्चर देने की बात हो चाहिए वायू मंडल देने की बात हो चाहिए प्लेटफर्म देने की बात हो अगर हमारा विवाह आए खेलों को अपनाए खेलों को अपनी केरियर बनाए और आगे नहीं है और हम सब का सवभाग्य है कि शुरुआत करने के लिए हमारे महामहिम राष्टपती स्वयम पदा रहे हैं उनके प्रेना से उनके करकमलों से आज जो यहां पर काम शुरू हो रहा है यह निश्ची थी दुनिया में भारत को यस दिलाएगा दुनिया में भारत को खिलाडियों और खेल प्रमियों को सरदार पटेर स्वाट एंकले और नरेंद्र मोधी स्टेडियम का सबसे बड़ा स्टेडियम है इसके लिए पुर्वक की सब को सूपकामनाय और खिलाडियों को बहुत देता हूं और जो साड़े 600 स्कुलों के बच्चे यहां खेलने आन के अंदर छोड़िएगा तभी जाकर वो सफल नागरिक बन पाएगे हार को पचाने की आदत पड़ेगी जीतने का जजबा आएगा जीत की आदत पड़ेगी तो जो काम करेगा उसमें वो आपका नाम रोशन करेगा सभी अभी भावक खेलों के लिए अपने बच्चे को इ भारत मता कीज़े मार्ग दर्शक संबोधन के लिए मारत ना युवावों बालों को आगळवदे ते माटेना प्रयत्नों करवा माविरे हाच्वें निर्मित क्रिकेट स्टेडियम जिसका आज से नामकरण नरेंद्र मोधी क्रिकेट स्टेडियम का हो गया है उसके उद्गाटन तथा सरदार बल्लभाई पटेल स्टेडियम के भूमी पूजन के अवसर पर प्रमक रूप से उपस्तित गुजरात के राज्यपाल श्रियाचार देवब्रत जी केंद्रिये ग्रह मंत्री स्री अमित साह जी युवा कारेवं खेल राज्यमंत्री स्री किरण रीजीजू जी उपमक मंत्री स्री नितन पटेल जी राज सवासांसत स्री परिमल नत्वानी जी BCCI दथा गुजरात क्रिकेट एसोशेशन के अन्न पदादिकारी गर्ण सरदार बल्लभाई पतेल स्पोर्ट सिंकलेप से जुड़े सभी पदादिकारी क्रिकेट प्रेमी भाईयो औने बेनों केम छो गुजरात क्रिकेट एसोशेशन द्वारा निर्मित विश्व ना सौथी मोटा क्रिकेट स्टेडियम नो उदगाटन करीने मने खूब आनन्त है उच्छे आप रसंगे वो तमाम देशबासियों अने खास करीने क्रिकेट चाहकों ने अभी नंदन पाठों उच्छों यह एक उलेखनी सुखत सयोग है कि लगबग चार दसक पूर्व मोटेरा में निर्मित पहले क्रिकेट स्टेडियम के नर्मान के सुभारंब के समय मेरे पूर बर्ती ततकालिन राश्टपति ज्यानी जेल सिंग जी यहां आये थे और इस स्टेडियम निर्मान के पूर होने तता इसे राश्ट को लोकार्पित करने का सोभाग मुझे आज मिला है गुजराज सरकार द्वारा इसी परिशर में बनाए जाने वाले सरदार बल्लब भाई पटेल स्पोर्ट्स इनकलेप का आज भूमी पूजन करके भी मुझे बेहत खुसी हो रही है मोटेरा इस्टेडियम को वर्तमान सुरूप प्रदान करने वाले गुजराज क्रिकिट एसोशेशन के सभी पदादिकारी एजेंसी तता साहियोगी विशेश सरहाना के पात्र है मुझे बताया गया है कि यह स्टेडियम विश्व में सबसे बड़ा हुआ साथ सुविधाओं की दर्स्टी से भी सर्वस्रिष्ट है इस अतियादुनिक और भब्बे स्टेडियम की परिकलपना वा निर्मार योजना प्रदान मंत्री स्री नरेंदमोधी द्वारा तभी पूरी कर ली गई थी जब वो गुजराज के मुख्ध मंत्री थे उस समय वो गुजराज क्रिकेट एसोशेशन के अध्यक्ष पत की जिम्मेदारी निभा रहे थे उनके बाद एसोशेशन के अध्यक्ष का पदभार केंदरी ग्रह मंत्री स्री हमिस्ता ने समाला और उनके कारकाल में इस स्टेटियम का निर्माण कार पूर्ण रूप से संपन हुआ देवी और सज्जनो नवंबर 2018 में आस्टेलिया की अपनी विदेश यात्रा के दौरान में मेलबर्न भी गया था तब मुझे बताया गया था कि 90,000 दर्सकों की छमता से युक्त मेलबर्न क्रिकिट ग्राउंड विश्चु का सबसे बड़ा क्रिकिट स्टेडियम था आज हम सभी देशबाशियों के लिए गर्व की बात है कि एक लाग 32,000 दर्सकों की छमता के साथ मुटेरा का ये स्टेडियम आज विश्चु का सबसे बड़ा क्रिकिट स्टेडियम बन गया मुझे ये जानकारी दी गई है कि इस स्टेडियम में होने वाले डे नाइट मैचों के लिए LED लाइटिंग से रोशनी की बिसेश बिवस्था की गई है किसी भी अन्य स्टेडियम में इस्तेमाल हो रही लाइटिंग की तुलना में यहां लगबग आधी बिजली खर्च होगी उर्जा का इतना किफाइश मुप्योग विसेश सराह नहीं है ग्रीन बिल्डिंग सर्टिफिकेशन की गोल्ड रेटिंग से युक्त यह स्टेडियम एको फ्रेंडली विकास का एक अच्छा उदाहरन भी है यह स्टेडियम विश्वपटल पर अपनी मजबूत पहचान बनाने वेले आज के भारत की आकांचाओं और छमताओं को प्रदर्सित करता है देवी और सजनों भारत ने जो वर्चस क्रिकिट में हासिल किया है वह इस विश्वास को मजबूत करता है कि अन्न खेलों में ही नहीं बलकि विकास के छेत्रों में भी हमारा देश विश्व में उचा इस्थान प्राप्त करने की छमता से परिपूर्ण है भारत और इंग्लेंड के बीच टेस्ट मैच के आयोजन के साथ आज से स्टेडियम में अंतर रास्टी क्रिकिट मैचों की सुरुवात हो रही है मुझे विश्वास है कि यहां की अतियादुनिक सुविधाएं खिलारियों को स्रेश्ट प्रदर्सन करने और दर्सकों को मैच देखने का विशेश अनुभव प्रदान करेंगे भारत को पावर हाउस आफ क्रिकिट अथ्वा हब आफ क्रिकिट भी कहा गया है इसी लिए यह सर्वता उप्युक्त है सबसे बड़ा क्रिकिट स्टेडियम भी अब हमारे देश में ही है हमारे बहुत से युवाब क्रिकिट खिलारी, छोटे गाउं वा सहरों से निकल कर आर्थिक तंगी के बाबजूद अपने संगर्स वकड़ी मेनत के बल पर आगे बढ़ रहे हैं और क्रिकिट खिलारी जैसे आज के लोकप प्रिये क्रिकिटर भी सामिल है देवियों और सज्जनों, अन्न खेलों की अंतर रास्टी प्रतिश्परधाओं में भी हमारे युवा बेतरी इन प्रदर्सन करने की छमता रखते हैं इसके लिए जरूरी है कि हम क्रिकिट की तरह अन्न खेलों के लिए भी खिलारियों को विश्व इस्तरी इंफ्रास्टर्टर उपलब्द कराएं इस स्टेडियम के परिशर में ही अन्तर रास्टी इस्तर का स्पोर्स इंकलेब बनाने की पहल के लिए मैं गुझराज सरकार को बधाई देता हूँ मुझे बताया गया है कि ये स्पोर्स इंकलेब एक मल्टी स्पोर्स वेन्यू के रूप में खिलारियों के लिए उप्योगी सिद्धोगा, तथा रास्टिये खेलो और ACR जैसे अंतर रास्टिये आयोजनों की मेजबानी की सुवधाएं भी प्रदान करेगा। मुझे जानकारी दी गई है कि ये पूरा इंकलेव अंतर रास्टि मारुकों के अनुसार और सस्टेनेबिलिटी के माप दंडों के अनुरूप विक्सित किया जाएगा। मुझे पूरा विश्वास है कि आने वाले समय में रभाई पटेल स्पोर्स इंकलेव अहमदावाद सहर को स्पोर्स इंफ्रास्ट्रक्चर की द्रस्टी से पूरे विश्व में एक नई पहचान दिलाएगा। सीड़ी ने गुजरात के मुख मंत्री की अपने कारकाल के दोरान राज में खेल कूद को काफी प्रोथ सहन दिया था। जैसा कि केंदरी खेल मंत्री और केंदरी गिर्य मंत्री के संबोधनों से हम सब को ज्याद हुआ है कि केंद सरकार द्वारा पूरे देश में खेल की एक नई संस्कृति विक्सित की जा रही है। खेलों इंडिया तता फिट इंडिया जैसे अभियान देशवासियों में स्वास्त तता खेल कूद के प्रती रुज़ान पैदा कर रहे हैं। खेल सुविधाओं का विकास तो महात्पूर्ण है ही। उससे भी अधिक महात्पूर्ण यह है कि ब्यापक इस्तर पर प्रतिभासाली खिलारी इन सुविधाओं का लाब उठा सके। फैसिलिटी तथा एक्सेस टू फैसिलिटी दोनों ही जरूरी हैं। पिछले वर्ष एक समाचार पत्र से मुझे यह जानकारी मिली थी। कि दिल्ली में धावे में काम करने वारा एक होनहार साइकलिस्ट वालक दिल्ली में राज्य इस्तर की प्रतियोगिता में उधार ली हुई साइकल चलाकर सिल्वर मेडल जीत चुका था। लेकिन उप्योक्त ट्रैक पर साइक्ल चलाने का अभ्यास नहीं कर पाने के कारण वे साइक्लिंग फेडरेशन अफ इंडिया की एकडेमी में प्रिसिक्षन के लिए होने वाले चैन में भिफल हो रहा। उसके पास अच्छी साइक्ल नहीं थी तथा ट्रैक के उप्योग के लिए प्रिवेश सुल्क के पैसे भी नहीं थे। उस बच्चे को राश्पति भवन द्वारा एक नई साइकल दी गई आधुनिक नई साइकल उसके लिए ट्रैक का इस्तेमाल करना प्रदान की गई उसके बाद वो साइक्लिंग फेडरेशन द्वारा प्रिसिक्षन के लिए चैन में भी सफल हुआ और मुझे ये बताते हु आर्थिक अभाव दूर दराज के इलाकों में रहने या अन्य रुकावटों के कारण अपनी प्रतिभा के अनुरूप प्रिसिक्षन का आवसर नहीं प्राप्त कर पाते हैं युवा खिलाणियों को सुविधाएं उपलब्द कराने के प्रियास किये जा रहे हैं उन प्रिय देश के विकास का मापदंड भी होते हैं टीम भावना विक्रिषत करने में खेलों का महातु सभी मानते हैं स्वस्त प्रतिश्परधा की संस्कृति का आधार भी खेल के मैदानों में तयार होता है निश्वार्थ भाव से टीम की विजय के लिए अपना योगदान देने की भावना का संचार भी खेलों के दोरान होता है खेल के मैदानों में केवल सारीरिक विकास ही नहीं होता बलकि चरित्र निर्मान भी होता है मुझे विश्वास है कि देश की स्वस्त युवापीडी एक अच्छे समाज एवं विक्सित राष्ट के निर्मान में अपना योग मनाएं देता हूं और एक बार फिर आप सब को इस क्रिकेट स्टेडियम के उद्गाटन तथा मल्टी स्पोर्ट्स फैसलिटी के सिलान्यास की हार्दिक भधाई देता हूं खूब खूब अविनंदन खूब खूब सुवेक्छाओ आभार जैहिंद बहुत बहुत धन्यवाद माननिय राष्ट्रपती महोदै श्रीयापका गुजरात कृतग्य रहेगा कि आज ये दो बहुत ही महत्वपूर्ण एतिहासिक घटनाओं का आपके करकमलों से भूमी पूजन वाउदगाटन हुआ आजे माननिय अम्मित भाई साथ द्वारा समगर गुजरातना बधाद नागरीकोंने अने देशतना बधाद नागरीकोंने खुब आननन थाई ये भी बेजाहेरत करवा मावी छे पहला तो तेहोश्री द्वारा आखुझे सरदार पटेल स्पोर्स संकुल बनवानू छे के जे मां मोटेरा स्टेडियम के जेनू नाम करान माननिय अमित भाईये माननिय परीमल भाई माननिय जय बाई सा अने माननिय धंद्राज भाई नी क्रिकेट एसोसेशन नी उपस्तिती मा कि जी ना नाम साथे साकड़ी अने आ स्टेडियम नू नाम नरेंद्र मोधी क्रिकेट स्टेडियम जाहर कर्यू छे इते आर इते माननिय अमित भाईये अपना गुजरात ना देश ना बेह महान सपूतो बेह विश्वव भुव्यूतियो श्री सर्दार वल्लभाई पटेल अने मानिय नरेंड्र भाईने अने गुजरात ने खोब मोटू गवराव अपावियू छे त्यारे गुजरात सरकार वती गुजरात नी जनता वती वो मानिय अमित भाईनो मानिय परिमल भाईनो मानिय जय भाईनो धन्राज भाईनो अने क्रिकेट एसेसेसन नो आपार अने आप शवने पन विननती करूछु कि आपनी जग्याई उफा थाई अने खोब तालियो वगाली आ नाम करने आप वतावो यह आप शवने स्टेंडिंग ओवेश